अलो गाईज वेल्कम पूरी व्लॉग आज का व्लॉग होने वाला है काफी जादा मज़ेदार क्योंकि भागलपुर में एक नया मल्टिप्लेक्स ओपन हुआ है और वो कहा हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा आज के इस व्लॉग में पहले हम लोकेशन की बात करते हैं लोके है कई सारे लोग मुझे यह बोलेंगे एक मॉल में भी एक मल्टिप्लेक्स है बट वो कई लोग को दूर लगता है तो आपके क्लोज में भी खुल चुका है भागलपूर में खलीफा वक्चोंक के पास एक और नया मल्टिप्लेक्स तो चलिए हम लोग पहले अंदर से आप पहले लांच पुरा बना हुआ है और एक सिर्फ यहां पर जो जहां से आप टिकट ले होगे तिकट जहां जो मिलता है वह यह सेक्षिन है और यहां पर थोड़ा से काम बचा हुआ है और भी चीज दिखाएंगे मगर उससे पहले हम आपको अंदर लेके चलते हैं और अंद यहां से आप ले सकते हो ठीक है और मेरे पीछे देख सकते हो बहुत ही कुप सूरत यह भी लग रहा है थोड़ा से यहां पर रिफ्लेक्शन का इश्यू होगा कि हां थोड़ा सा क्योंकि लाइट उदर से जादा आ रही है इसलिए पट उसके पहले आपको यह भी देखा ज और नेक्स लेवल चीज़ है आपको फोटो शूट करने के लिए फिर बहुत सारी चीज़ है आपको वीडियो बनाने के लिए आपको इतना अच्छा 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 एरिया मिले का यहां पर और लिटरली मुझे लग निरा मैं भागलपूर में खड़ा हूँ पहले के जो कॉंपलेक्स खुले हैं जितने भी थेटर्स वगरा खुले हैं उन सारी चीज़ों से बेस्ट है यह बहुत ही बेस्ट लग रहा है मुझे और अब हम चलते हैं ओडी नम्मर वन टू और थ्री है बट तू जो है वह थोड़ा लगशरी है और वह चीज़ भी आपको मैं आपको बता है किया ओडी वन ओडी टू ओडी थ्री यह तीन है यहां पर बट यह अभी जो हम लोग आपे हैं और काफी क्या ही बलो नेक्स्ट लेवल चीज़ है चाह तो लग रहा है जबर्दस लग रहे हैं पता है मुझे क्योंकि यहां के जब कलर कॉमिनेशन जो है ना जबर्दस लग रहा है और यह जब लाइट वगरा ओफ हो जाएगे तो यहां पर भी बहुत सारे लाइट वगरा लगे हुए जो कि यह भी रात में रिफ्लेक करेंगे और काफी जादा खुपसूरत लगे यह प्लेस तो अब हम लोग चलते हैं ओडी 3 के तरफ तू नहीं दिखा रहे हैं अभी हम आपको दिखाएंगे जल्दे टू भी पट पहले हम लोग चलते हैं ओडी 3 के तरफ ओके तो यह देख सकते हैं अप इसका भी वही सारा जितना भी मतलब सीट वगर जितने वहीं और जो फैमली के लिए मैंने आपको बता था वो सारे सिस्टम सेम हैं बट यह चीज़ा इसका थीम जो वह ग्रीन का है ठीक है और उसी तरह भी मतलब सारी चीज़े तो कुछ को डिज साइन और जो वाल उगरा है उसमें हनला चेया गया है जिसके सेलिंग्स हैं उसमें चेंदी शेओ और भी बहुता सारी चीज़ें और हो सकता है जो जो चीज में को बता रहूं की जो बची होई चीज़े हैं वो जल्द ही बन जाए तो चलते हैं अप ODI 2 कि टरफ जिसका मु बिलीव नहीं हो रहा है कि भागलपूर में इस तरह को सेट अप बन सकता है बहुत जवर्दा सेट अप लग रहा है मुझे आर रहा है सुकून सुकून और यह देखे खास करके एक चीज देख सकते हो आप सब सारी जितने भी चेयर्स वकर लगे ना सब में एक लैंप दिया इसको आप यहां से ओन कर सकते हो देखो और इस चेयर के आपको एक खास चीज दिखाऊंगा और वो कुछ इस तरह से दिखेगी देख सकते हो आप मतलब आपके मताबिक यह एकजस्ट हो जाएगा जिस एपको जिस एंगल में आपको बैठना है लेटना है तो आपके वो एंगल में हो जाएगा तो यह लग्जिरिया कुछ-कुछ वाइदा यह भी है और बाकि फिर आप यहां पे इसको शिफ्ट कर सकते हो आप अपने स्न कि अपने स्नल किसी आपको लेंप कर सकते हैं और वहां पर आतर आपको देखते हैं की उपर से यह नीशे का फ्लोर कैसा लगता है में आपको जो पहले दिखा है वो भी बहुत अच्छा मतलब मतली प्लेक्स है पट यह हम लोग थोड़ा क्लोज आते हैं तो ही क्लोज है खलीफवाग के पास है तो जादा दूर महीं है आपको और जो इसके किकट्स वगरा जो भी चीज़े है वो भी आपको जल्दी पता चल कि कौन सा लिवन है कौन सा औरी टू है कंटा ओरी थ्री है क्या क्या यह पे यहां पर दी जा-रिया कौंगे सिक्ष्ण से हम स्नाक्स वगरा लेगेह और चीज़े है अब आते है मैं झीची इसका आपनिंग पने वाला में लले अने वाला है तेरा तारिक친.. 13 अगस्त को सब्सक्राइब करें और अगर चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें अपने फ्रेंस में शेर करें और आने वाले जितने भी यहां के व्लॉग पे ही दिखेंगे आपको डिटेल वीडियो में देखाएंगे तो ख्या लग रहा हम मिलते हैं आपसे नीव व्लॉग में बाई